Hey guys, welcome back to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ चार ऐसी वीडियो एडिटिंग एप्लीकेशंस के बारे में जिनका यूज़ करके आप अपनी वीडियोस को बहुत अच्छी तरीके से एडिट कर सकते हो। जी हाँ गाइज, मुझसे बहुत सारे लोग कमेंट करके ये पूछते हैं कि आप अपनी वीडियोस को कैसे एडिट करते हो या एंड्रॉयड के लिए बेस्ट एडिटिंग एप्लीकेशंस कौन से होंगे। सो गाइज, इस वीडियो में मैंने अपने टॉप 4 फेवरेट एप्लीकेशंस को सेलेक्ट किया है जिनका यूज़ मैंने कभी ना कभी वीडियो एडिटिंग के लिए किया है। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको पता चल जाएगा कि आपके एंड्रॉयड फ़ोन के लिए कौन सा एप्लीकेशन सुटेबल रहेगा और किस एप्लीकेशन का आपको यूज़ करना है। सो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लो। चलो वीडियो को शुरू करते हैं without any delay.
So guys, बात करते हैं सबसे पहले एप्लीकेशन की, तो उसका नाम है गाइज vlogit। Vlogit एक बहुत ही सिंपल सा एप्लीकेशन है जिसकी मदद से आप अपने यूट्यूब वीडियोस को बहुत ही सिंपल तरीके से एडिट कर सकते हो। और गाइज ये एप्लीकेशन बेसिकली व्लॉग्स को एडिट करने के लिए बनाया गया है। जो लोग ट्रैवल वीडियो बनाते हैं, व्लॉग्स बनाते हैं, उनके लिए इस एप्लीकेशन में कुछ ऐसे टूल्स दिए गए हैं जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। तो यार अगर आप एक व्लॉगर हो, व्लॉगिंग की वीडियोज़ बनाते हो, तो यार vlogit application को इंस्टॉल कर, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। सो गाइस, अब बात करते हैं अपने सेकंड एप्लीकेशन जिसका नाम है filmorago। Filmorago भी एक बहुत ही बेहतर एप्लीकेशन है, वंडरशेयर कंपनी की तरफ से आता है। इसका एक और एप्लीकेशन आता है पीसी के लिए फिल्मोरा, सो उसी का ये मोबाइल वर्जन है filmorago। इसमें आपको बहुत सारे टूल्स मिलते हैं, बहुत सारे स्टिकर्स मिलते हैं जो आपकी अपनी वीडियोज़ को एडिट करने के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। सो filmorago एक अच्छा ऑप्शन है आपको अपनी वीडियोज़ को एडिट करने के लिए, आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं अपने थर्ड एप्लीकेशन जिसका नाम है Powerdirecter. Powerdirector एक बहुत ही पावरफुल एप्लीकेशन है। और गाइस Powerdirector की जो सबसे अच्छी बात मुझे लगती है वो है इसकी स्मूथनेस। अगर आप इस एप्लीकेशन के थ्रू अपनी वीडियोस को एडिट करोगे ना तो आपको बहुत कम टाइम लगेगा आपकी अपनी वीडियोस को एडिट करने के लिए, क्योंकि ये इतना स्मूथ है कि आपको लगेगा कि आपका डिवाइस बहुत ज़्यादा पावरफुल है। बेसिकली जो और एप्लीकेशंस हैं उनमें आपको थोड़ा सा लैगीनेस फील होगी, थोड़ा सा स्लो आपका मोबाइल हो जाएगा अगर आप हैवी फाइल इसमें एडिट कर रहे हो। बट Powerdirector बहुत ही स्मूथली रन करता है। इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, बहुत सारे स्टिकर्स, बहुत सारे ट्रांजिशंस, पाइप का टूल, ग्रीन स्क्रीन, तो मतलब जितने एक professional एडिटर में टूल्स होने चाहिए वो सारे आपको Powerdirector में मिल जाते हैं। सो Powerdirector application का यूज़ आप ज़रूर करिए, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और गाइज़ इस एप्लीकेशन का यूज़ मैं खुद करता हूँ और यकीन मानिए गाइज़ ये एक बेस्ट एप्लीकेशन है वीडियो एडिटिंग के लिए फॉर एंड्रॉयड। इसको आप इंस्टॉल कर सकते हो। और गाइज़ अब बात करते हैं मेरे मोस्ट फेवरेट एप्लीकेशन जो कि चौथा एप्लीकेशन है जिसका नाम है Kinemaster। जी हाँ गाइज़, अगर आप वीडियो एडिटिंग से इंटरेस्टेड हो, वीडियो एडिटिंग के बारे में जानते हो, तो यार आपने Kinemaster का नाम तो सुना ही होगा। Kinemaster एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें आपको हर तरह का एडिटिंग टूल मिलता है। आप एक professional video editor application में जो एक्सपेक्ट करते हो वो सारे टूल्स आपको Kinemaster provide करता है अपने एंड्रॉयड फ़ोन में यूज़ करने के लिए। उसके साथ ही Kinemaster को यूज़ करना बहुत ही आसान है। आप एक बार सीख लोगे तो आप किसी भी तरह के वीडियो को किसी भी तरह से एडिट कर सकते हो। इसमें किसी भी तरह की लिमिटेशंस नहीं है कि आपको सिर्फ लिमिटेड टूल है। आपके पास जितना दिमाग हो आप उतना लगा के अपनी वीडियो को अच्छी से अच्छी शूट कर सकते हो। सो Kinemaster का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसका यूज़ आप ज़रूर करिए। ये एप्लीकेशन बहुत ही धमाकेदार है और मैं खुद इसका यूज़ करता हूँ।
सो गाइज I hope मैंने आपको जो चार एप्लीकेशन सजेस्ट किए हैं उनमें से कोई ना कोई एप्लीकेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा अगर आप उसका यूज़ करेंगे। और गाइज एक टिप मैं आपको देना चाहता हूँ, vlogit application के अलावा जो बाकी के तीन एप्लीकेशन है Filmorago, Powerdirector and Kinemaster, ये तीनों एप्लीकेशन प्रीमियम है। अगर आप इनको बाय नहीं करेंगे तो आपकी वीडियो के साथ एक वाटरमार्क आएगा। बट गाइज आपको पैसे खर्चने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको इन्हें परचेज नहीं करना। आपको गूगल पे जाना है, वहाँ पे टाइप करना है एप्लीकेशन का नाम, जैसे Powerdirecter का मॉड डाउनलोड करना तो आपको लिखना है Powerdirector mod version free download, search करना है, वेबसाइट्स आएंगी, वहाँ से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। आपको कोई पैसे नहीं देने पड़ेंगे और ना ही आपकी वीडियो के साथ कोई वाटरमार्क आएगा। उसके साथ उस एप्लीकेशन में जितने भी प्रीमियम टूल्स होंगे उनको आप फ्री में यूज़ कर पाओगे। सो जी हाँ गाइज, आपको अपने पैसे बचाने हैं, आपको पैसे वेस्ट नहीं करने हैं। और गाइज मैक्सिमम लोग मॉड वर्जन ही चलाते हैं, बहुत रेयर बंदा इसे परचेज करता है। So don't waste your money. So guys अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।